Gadar 2, जिसका शीर्षक अंग्रेजी में Rebellion 2 इंच है, 2023 में रिलीज हुई एक हिंदी भाषा की period action drama film निर्देशन और निर्माण Anil Sharma ने किया है। इसकी पटकथा Shaktimaan Talwar ने लिखी है। 2001 की फिल्म Gadar: Ek Prem Katha की अगली कड़ी के रूप में काम कर रही इस फिल्म में Sunny Deol, Ameesha Patel और Utkarsh Sharma अपनी मूल भूमिकाओं को दोहरा रहे हैं। कहानी पहली फिल्म की घटनाओं के 17 साल बाद की है और 1971 के भारत-पाकिस्तान युद्ध के दौरान अपने कैद बेटे का पता लगाने के लिए तारा सिंह की खोज के इर्द-गिर्द घूमती है। फिल्म ने 11 अगस्त 2023 को अपनी नाटकीय शुरुआत की और 13 अगस्त 2023 तक दुनिया भर में बॉक्स ऑफिस एक सौ पचहत्तर रुपये पचास पैसे करोड़, लगभग बाईस यूएस डॉलर मिलियन का संग्रह करके उल्लेखनीय सफलता हासिल की। यह प्रदर्शन इसे सातवें उच्चतम स्थान पर रखता है साल 2023 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी फिल्म। विषय सारांश। 1971 के क्रश इंडिया की पृष्ठभूमि में तारा सिंह एक सीमा झड़प के दौरान रहस्यमय तरीके से गायब हो जाते हैं और माना जाता है कि उन्हें पाकिस्तान में बंदी बना लिया गया है। यह जाने पर तारा का बेटा चरणजीत जीते सिंह अपने पिता को बचाने के मिशन पर निकल पड़ता है। हालांकि मेजर जनरल की कमान के तहत पाकिस्तानी सैनिकों द्वारा उसे पकड़ लिया गया और यातना दी गई। यह सैन्य अधिकारी उन्नीस सौ चौवन में तारा की पत्नी सकीना और जीते सहित अपने 40 लोगों को पाकिस्तान से भागने के दौरान खत्म करने के लिए तारा से बदला लेना चाहता है। सकीना के साथ फिर से जुड़ने और गंभीर स्थिति से अवगत होने के बाद तारा जीते को हामिद इकबाल और उसकी सेना से बचाने के लिए निकल पड़ती है। ढालना। फिल्म में कलाकारों की टोली शामिल है, जिनमें शामिल है तारा सिंह के किरदार में Sunny Deol, तारा सिंह की पत्नी सकीना के रूप में Ameesha Patel, Utkarsh Sharma ने तारा और सकीना के बेटे चरणजीत जीते सिंह का किरदार निभाया है। मनीष वाधवा मेजर जनरल के रूप में, लेफ्टिनेंट कर्नल देवेंद्र रावत के रूप में गौरव चोपड़ा, मुस्कान के रूप में सिमरत कौर, चरणजीत की प्रेमिका, लव सिन्हा मुस्कान के भाई फरीद के रूप में और सहायक भूमिकाओं में कई अन्य प्रतिभाशाली कलाकार। विकास। फिल्म के निर्माण की आधिकारिक घोषणा जी स्टूडियो, Sunny Deol, Ameesha Patel और Utkarsh Sharma ने 15 अक्टूबर 2021 दशहरा को अपने सोशल मीडिया के माध्यम से की थी।
प्रारंभिक मोशन पोस्टर में रिलीज की तारीख का खुलासा किया। पहला आधिकारिक पोस्टर, जिसका शीर्षक Gadar 2 इंच था, का अनावरण 26 जनवरी 2023 गणतंत्र दिवस को किया गया था और इसमें प्रमुख रूप से Sunny Deol के चरित्र तारा सिंह को हथौड़ा चलाते हुए दिखाया गया है। सीक्वल की रिलीज के अग्रदूत के रूप में Gadar: Ek Prem Katha 9 जून 2023 को सिनेमाघरों में फिर से रिलीज हुई। कास्टिंग। Sunny Deol शुरुआत में तारा सिंह के रूप में अपनी भूमिका को दोहराने के बारे में अनिश्चित थे, लेकिन अंततः इस किरदार में लौटने के लिए सहमत हो गए। निर्देशक Anil Sharma ने सीक्वल के लिए जनता की इच्छा और इससे जुड़े भावनात्मक महत्व पर जोर देते हुए देओल को मनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। Ameesha Patel और Utkarsh Sharma भी अपने-अपने किरदार सकीना और चरणजीत जीते सिंह को चित्रित करने के लिए लौट आए। सिमरत कौर भी कलाकारों में शामिल हुई। मनीष वाधवा, रोहित चौधरी, लव सिन्हा और गौरव चोपड़ा जैसे उल्लेखनीय अभिनेताओं को महत्वपूर्ण भूमिकाओं में लिया गया। मुख्य फोटोग्राफी मई 2023 तक समाप्त हो गई। संगीत। फिल्म का संगीत मिथुन ने तैयार किया है, गीत सईद कादरी ने लिखे हैं। साउंड ट्रैक में उड़ जा काले कावा, खैरियत, मैं निकला गड्डी लेके, दिल झूम, सुरा सोई और चल तेरे इश्क में जैसे रूह कंपा देने वाले ट्रैक शामिल है। उड़ जा काले कावा का एक विशेष संस्करण भी शामिल है। फिल्म का टीजर 12 जून 2023 को Gadar: Ek Prem Katha की 22वीं वर्षगांठ के अवसर पर लॉन्च किया गया था। कारगिल विजय दिवस के अनुरूप आधिकारिक ट्रेलर का प्रीमियर 26 जुलाई 2023 को हुआ। बॉक्स ऑफिस। Gadar 2 इंच 11 अगस्त 2023 को सिनेमाघरों में प्रदर्शित हुई, जिसने पहले दिन भारत में कुल चालीस रुपये दस पैसे करोड़, लगभग यूएस पाँच डॉट शून्य मिलियन और वैश्विक स्तर पर तिरपन रुपये इकहत्तर पैसे करोड़, लगभग यूएस छह डॉट सात मिलियन का कलेक्शन किया। 13 अगस्त 2023 तक फिल्म की कुल विश्वव्यापी कमाई एक सौ पचहत्तर रुपये पचास पैसे करोड़, लगभग बाईस यूएस डॉलर मिलियन है। हालांकि रिलीज के ठीक दो दिन बाद यूट्यूब पर लीक होने के कारण इसे चुनौतियों का सामना करना पड़ा, जिससे इसके नाटकीय व्यवसाय पर असर पड़ा और फिल्म ओएमजी 2 इंच के साथ टकराव हुआ।